हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बैक माचायम आये मास्तूश और आज को टॉपिक है सम इडियम्स एंड दियर मीनिंग्स दोस्तों हमेशा इंग्लिश में एक चीज हमेशा हमें याद नहीं रहती है जो की होता है इडियम तो वही आज हम बात करेंगे कि कुछ इडियम्स और उनके म मैं आपको इस वीडियो में बताने चाहँ रहा हूं तो आप इस वीडियो को last तक देखिएगा और last में मैंने आपके लिए एक question रखा हूँ है तो आप उसे जरूर सॉल्फ करिएगा और comment करिएगा उसका answer So, let's start So, our first idiom is better late than never. इसका English में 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 होता है Better to arrive late than not to come. इसका मतलब ये है कि Better है कि हम late पहुँचें नहीं जाने से यानि नहीं जाने से तो अच्छा है कि हम late पहुच जाए लेकिन जरूर जाए वहाँ. Our next idiom is hang in there. इसका मतलब होता है do not give up. यानि हमें किसी चीज़ को घाजिल करने के लिए वो काम करते रहना है. We should not give up. Our next idiom is make a long story short. इसका मेंनिंग है tell something briefly. यानि किसी चीज़ को छोटे में सुनाना. मानल जी कि आपको किसी को स्टोरी सुनाना है तो आप उसे यह deeply नहीं बताईए बल्कि briefly बताईए. तो आम बोल सकते हैं make a long story short. Our next idiom is call it a day. इसका मतलब है stop working on something. यानि किसी चीज़ पर काम करना बंद करना कुछ दे रोख लिए ठीक है? Our next idiom is get out of hand. इसका मतलब है get out of control. यानि इतना गुसा हो जाना कि आप अपने control में भी ना हो आप कुछ भी कर दो होगे. इसका मतलब होता है very common यानि कुछ साधारन सा चीज़. आप किसी शॉप में गए और आप किसी वाच को देखा आपने और आप बोलोगे कि अगर आपका फ्रेंड बोलेगा a dime or dozen ये dime or dozen है तो आपको उसका मीनिगार नहीं समझ में आए तो आप मेरा चैनल का वीडियो देखिए आपको सब समझ में आ दाएगा उसका मीनिगार very common यानि बिलकुल साधारन. Our next idiom is hit the sack यानि go to sleep यानि सोने जाना. So guys, जैसा कि मैंने आपको कहा था कि मैं लास्ट में आपसे एक question पूछूंगा है तो आज का question है कोई एक country जिसके नेम में a नहीं आता हो यानि a country which have no a in it. Okay? So for today only this much. If you like this video, click on the like button, subscribe my channel, click on the bell icon, share this video and comment. Thank you. Thank you.